Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 11th की जो आपकी Hornbill बुक है उसकी poem number 3, the voice of the rain. और इस पोम की कवर करेंगे आज हम MCQs यानी कि multiple choice questions. So let's begin with our first question. Question number 1, if the poet has used a hyperbole in the poem, what is it? अगर पोएट ने इस पोम में हाइपरबोल यूज किया है तो वो क्या है? सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ हाइपरबोल क्या होता है। हाइपरबोल एक तरीके का पोएटिक डिवाइस होता है जो यूज होता है। हाइपरबोल यानी एग्जैजरेटेड स्टेटमेंट्स। एग्जैजरेटेड स्टेटमेंट्स बोले तो किसी वर्ड्स या किसी लाइंस को पढ़ के ऐसा लग रहा है कि बहुत एग्जैजरेट, बड़ा चढ़ा के बोला जा रहा है, इतना कुछ है नहीं जितना बोला जा रहा है, उन स्टेटमेंट्स को हम हाइपरबोल कहते हैं। तो पोम में कहाँ यूज किया गया उसके चार ऑप्शंस दिए, जो करेक्ट ऑप्शन है उसको आपको टिक करना है। तो ऑप्शंस है A, I am the poem of the earth. यहाँ पे उसने बोला I am the poem of the earth, तो यहाँ पे कोई हाइपरबोल यूज नहीं हुआ। यहाँ पे जो एक नॉन लिविंग थिंग रेन है वो बोल रही है कि मैं तो अर्थ की पोम हूँ, तो यहाँ पे यूज हुआ है पर्सोनिफिकेशन, क्योंकि किसी नॉन ह्यूमन या नॉन लिविंग थिंग को इन्होंने कुछ ह्यूमन क्वालिटी दे दी तो पर्सोनिफिकेशन हुआ, यहाँ पे हाइपरबोल नहीं हुआ। वॉइस ऑफ द रेन यानी रेन की वॉइस, वॉइस होती है इंसानों की, रेन का होता है साउंड, तो इन्होंने रेन जो कि एक नॉन लिविंग थिंग है उसके साथ कोई ह्यूमन क्वालिटी ज्वाइन कर ली, अटैच कर दी, तो उसे भी हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। यहाँ पर भी आपका हाइपरबोल यूज नहीं हुआ। बॉटमलेस सी, सी यानी समुद्र, हर समुद्र का भले कितना डीप हो एक बॉटम तो होता है, यानी कि जमीन जो सी बेड होती है वो तो होता ही है। इन्होंने वर्ड यूज कर दिया बॉटमलेस सी, यानी सी का कोई बॉटम, कोई मतलब जो, जो बेस होता है वो है ही नहीं, तो ऐसा तो होता ही नहीं है। सी मानते हैं कि डीप होता है लेकिन बॉटमलेस सी तो नहीं होता, तो ये एक हाइपरबोल है यानी एग्जैजरेटेड स्टेटमेंट है, तो इसे हम बोलेंगे कि यहाँ पर हाइपरबोल नाम का पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है। Option number D, none of the above. None of the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया which is option number C, bottomless sea. Next, which literary device is used in the title of the poem the voice of the rain? जो पोम का टाइटल है, जो पोम का नाम है वो है the voice of the rain. इस नाम में कौन सा लिटरेरी डिवाइस यूज किया गया है? तो इस नाम में यूज किया गया है पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन यानी जब कोई नॉन लिविंग थिंग के साथ आप कोई ह्यूमन क्वालिटी या लिविंग क्वालिटी अटैच कर देते हो उसे हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। अब यहाँ पे नॉन लिविंग थिंग क्या है? रेन। इसके साथ ह्यूमन क्वालिटी क्या ज्वाइन कर दी है कि उसकी वॉइस है, उसकी आवाज़ है। वॉइस हमेशा इंसानों की होती है जो उनके गले से निकलती है, और रेन का क्या होता है? रेन का होता है साउंड, जो बारिश के गिरने की जो बूंदों की आवाज़ होती है उसे हम कहते हैं साउंड, लेकिन वॉइस होते हैं ह्यूमंस की। तो ये ह्यूमन क्वालिटी इन्होंने अटैच कर दी एक नॉन ह्यूमन थिंग के साथ, उसे हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। तो ऑप्शंस हैं सिमिली, सिमिली में तो आप दो चीज़ों को कंपेयर करते हो एज या फिर लाइक का इस्तेमाल करके, तो यहाँ ऐसा कुछ नहीं हुआ है, तो ये तो है नहीं। ऑलिट्रेशन, ऑलिट्रेशन में कुछ फ्रेजेस या कुछ वर्ड्स साथ में आते हैं और उनके जो फर्स्ट फर्स्ट लेटर्स होते हैं वो सेम कॉन्सोनेंट्स होते हैं, तो यहाँ पर भी ऐसा कुछ नहीं है। पर्सोनिफिकेशन, यस, पर्सोनिफिकेशन जैसे अभी अभी मैंने आपको बताया, नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number C. Next, where does the song return in the poem? Poem में सॉन्ग के बारे में बात हुई है कि सॉन्ग कहाँ से चालू होके कहाँ पे वापस खत्म होता है। तो जैसे एक प-, जो बारिश होती है वो धरती से पानी इवेपोरेट होता है, ऊपर जाते हैं, ट्रांसफर ऊपर जाते हैं, क्लाउड्स बनता है, क्लाउड्स बन के वो फिर रेनफॉल के फॉर्म में नीचे आती है, फिर वो पूरी कंटिन्यूस प्रोसेस यानी धरती से शुरू होकर धरती पे ही खत्म होती है रेनफॉल। उसी तरह सॉन्ग भी कहाँ से चालू होता है? अपने ओरिजिनेटर से, यानी कि सिंगर। जब सिंगर गाना गाता है तो वहाँ से गाना चालू होता है, फिर धीरे-धीरे वो लोगों के बीच में कॉन्सर्ट्स के फॉर्म में पहुँचता है, बहुत सारी पब्लिक सुनती है, पब्लिक उसको पसंद करती है उस गाने को, और प्यार के फॉर्म में वापस सिंगर को देती है in the form of reward या फिर प्राइजेस या अवार्ड्स। ओके, तो जो सॉन्ग होता है वो कहाँ पे रिटर्न करता है पोम में? वापस अपने ओरिजिनेटर, अपने सिंगर के ही पास in the form of awards. Okay, तो ऑप्शन है टू द ऑडियंस, ऑडियंस के पास जाता है? नहीं, ऑडियंस के पास वापस नहीं जाता गाना, बीच में जाता है प्रोसेस में, लेकिन अपने सिंगर के पास वापस in the form of award जाता है। To its originator that is singer, yes, जैसे कि मैंने आपको बताया गाना ऊपर स्काई में चले जाता है, आसमान में नहीं भैया, आसमान में कोई गाना नहीं जाता, गाते हैं बस। टू माउंटेन्स, पहाड़ों पे चले जाता है गाना, बिल्कुल भी नहीं, ये कुछ भी ऑप्शंस दिए हैं। So option number B is the right option to this question. Next, from which two places does the rain rise in the form of water vapour? जब हम वाटर साइकिल का हमने बचपन में जो प्रोसेस पढ़ा था उसमें हमने ये पढ़ा था कि दो जगहों से पानी इवेपोरेट होके धरती से ऊपर स्काई की तरफ जाता है। तो कौन सी वो टू प्लेसेस है जहां से रेन जो है ऊपर की तरफ राइज होता है in the form of water vapour? तो पहला लैंड और दूसरा वाटर। जमीन, जमीन से कैसे? जितनी भी प्लांट्स होते हैं उनके ऊपर जो भी लीव्स होती हैं ऐसे, ये लीव्स जो होती हैं इनके ऊपर छोटे-छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, छोटे-छोटे पानी के बूंदे होती हैं। तो जब सनलाइट इसके ऊपर पड़ती है, हीट इसके ऊपर पड़ती है, तो ये जो पानी, अ, लीव्स के ऊपर है, ये लीव्स के ऊपर से इवेपोरेट होके चले जाता है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसपिरेशन। ओके, एक तो ये हो गया, और दूसरा होता है इवेपोरेशन, यानी कि जब सीज, रिवर्स, लेक्स यहाँ से पानी इवेपोरेट होके ऊपर जाता है। तो बेसिकली लैंड यानी लीव्स के through by the process of transpiration ऊपर जाता है इवेपोरेट होके पानी, और दूसरा होता है आपका रिवर्स, लेक्स यानी कि वाटर। ओके, तो इन दो जगहों से पानी इवेपोरेट होके ऊपर जाता है in the form of water vapour. So option है लैंड एंड एयर, नहीं, लैंड एंड वाटर होता है।
लैंड एंड वेल्स यानी कि जमीन और कुएं, लैंड एंड बॉटमलेस सी यानी कि जमीन और बॉटमलेस सी यानी कि समुद्र से, नन ऑफ द अबव यानी कि कहीं से इनमें ऑप्शंस में कोई भी नहीं। तो जो क्लियरली आपके पोम में मेंशन्ड है कि लैंड से और बॉटमलेस सी यानी समुद्र से, ये बिल्कुल क्लियरली आपकी पोम में मेंशन है। अब आप बोलेंगे वेल यानी कुएं से भी तो जा सकता है, तो कुएं से कभी जाता है कभी नहीं भी जाता होगा, कुआं ढक्का भी रहा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। और ये दो चीज़ें तो क्लियरली आपकी पोम में मेंशन्ड है, तो नन ऑफ द अबव होगा नहीं। क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number C, land and bottomless sea. Okay, next, what happens to the earth when the rain falls back on the surface of the earth? जब धरती पे, अर्थ पे रेनफॉल गिरती है यानी कि बारिश गिरती है तो धरती पर क्या होता है? तो ऑप्शंस है इट ब्यूटीफाइज द अर्थ, जब रेनफॉल धरती पे आती है यानी बारिश जब धरती पर होती है तो वो अर्थ को ब्यूटीफाई कर देती है, सुंदर बना देती है, तो यस सुंदर लगने लगती है जब बारिश होती है तो अर्थ हमारी बहुत ब्यूटी लग, ब्यूटीफुल लगती है, yes. It purifies the earth, पूरी अर्थ को प्योरीफाई कर देती है ये बारिश, यानी साफ कर देती है, जो भी धूल मिट्टी डस्ट लगी रहती है सबको धो देती है और पूरी अर्थ को क्या कर देती है, रेनफॉल प्योरीफाई कर देती है, तो यस ये भी होता है। Both A and B, yes both A and B. It does nothing, जब बारिश धरती पर आती तो इट डज नथिंग, कुछ नहीं करती, तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, बहुत सुंदर लगती है हमारी धरती और प्योरीफाई हो जाती है यानी कि बिल्कुल क्लीन हो जाती है। That is option number C, both A and B is the right option to this question. Next, what does the word whence in the poem mean? Poem में एक वर्ड यूज हुआ है वेंस, इसका मतलब क्या है? कुछ वर्ड्स होते हैं आर्केइक वर्ड्स, आर्केइक वर्ड्स यानी कि ओल्ड फैशन वर्ड्स, यानी पुराने जमाने में ये कुछ वर्ड्स यूज हुआ करते थे इंग्लिश में जो अब ऑब्सोलीट हो चुके हैं, यानी कि बहुत पुराने हो चुके हैं, अब इंग्लिश लैंग्वेज में ये वर्ड्स यूज नहीं होते हैं। लेकिन फिर भी पोएट ने कुछ इस तरीके के दो चार वर्ड्स यूज करे हैं आपकी पोम में, थोड़ा सा पोम में इफेक्ट लाने के लिए। तो वेंस एक तरीके का इंग्लिश वर्ड है जो ऑब्सोलीट हो चुका है, यानी कि अब यूज नहीं होता। तो इस वर्ड को आज के जमाने में क्या बोलते हैं इंग्लिश में? ऑप्शंस है A where, B why, C what या डी हु। तो जैसे कि हमने पढ़ा हुआ है बिल्कुल चैप्टर में, पोम में वेंस का मतलब होता है where. So option number A where is the right option to this question. तो वेंस का मतलब होता है वेयर। ओके, ये एक तरीके का आर्केइक वर्ड है।
Next, what does wrecked और अनरेकेड मीन? पोम में ये वर्ड्स यूज हुए हैं रेकेड और अनरेकेड, इसका मीनिंग क्या होता है? तो इसका मीनिंग होता है केयर्ड फॉर और नॉट केयर्ड फॉर, यानी कि आपको किसी चीज़ की चिंता है या नहीं है। तो रेनफॉल जब धरती पर नीचे आती है तो इट रेकेड और अनरेकेड, यानी कि उसको, उसको फर्क नहीं पड़ता कि लोग मुझे पसंद कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। कुछ लोग बोलेंगे कि वाह बारिश कितनी अच्छी हो रही है, कितना अच्छा लग रहा है बारिश होने पे। कुछ लोग बोलेंगे अरे बाप रे बारिश हो रही है, पूरा कीचड़ हो रहा है, पूरी गंदगी हो रही है। तो रेनफॉल को कोई फर्क नहीं पड़ता। दैट मीन्स रेकेड और अनरेकेड यानी it does not care for और डू नॉट केयर फॉर कि कोई इसके लिए क्या बोल रही है। ठीक है, तो ऑप्शंस हैं ए डिसएडवांटेज और एडवांटेज और डिसएडवांटेज, नो, पॉजिटिव और नेगेटिव, नो, केयर्ड फॉर और नॉट केयर्ड फॉर। तो यस, केयर्ड फॉर और नॉट केयर्ड फॉर का मीनिंग होता है रेकेड और अनरेकेड। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number C. Next, who is the poet of the poem the voice of the rain? इस पोम के पोएट कौन है? तो ऑप्शंस हैं A Robert Frost, B John Keats, C Shirley Toulson या डी वॉल्ट व्हिटमैन। तो जैसे कि हमने पोम पढ़ी हुई है, हमने स्टडी किया, हमें पता है कि option number D Walt Whitman voice of the rain नाम की पोम के पोएट हैं। Okay, next, when rainfall descends on earth it washes dash. जब रेनफॉल डिसेंड होती है यानी नीचे की तरफ धरती पर आती है तो वो क्या चीजें वॉश करती है, यानी क्या चीजें आके धो देती है। तो ऑप्शंस हैं ड्रॉट्स, ड्रॉट्स यानी सूखा, जहां जहां धरती पर सूखा अकाल पड़ा हुआ है, जहां बारिश नहीं हुई है बहुत टाइम से, उन सबको आके धो देती है यानी वॉश कर देती है। यस। एटमीज, एटमीज का मतलब होता है very small particle of something, हर चीज का जो सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट होता है ना, उस तक को आके रेनफॉल धो देती है यानी वॉश कर देती है। तो यस, ये भी बिल्कुल क्लियरली मेंशन्ड है आपकी पोम में। Dust layers of the earth, earth पे जितने डस्ट लेयर्स यानी कि पूरे लेयर परत चढ़ी हुई है पूरी धूल की, उन सबको वॉश कर देती है और अर्थ को प्योरीफाई और क्लीन बना देती है। तो यस, ऐसा होता है जब अर्थ, जब रेनफॉल नीचे की तरफ डिसेंड होती है यानी नीचे बारिश जब गिरती है धरती की तरफ, तो ये सारी चीजें कर देती है। That means option number D all of the above is the right option to this question. Next, the poem the voice of the rain is a conversation between. ये जो पोम है वॉइस ऑफ द रेन, इस पोम में दो लोगों के बीच में कॉन्वर्जेशन यानी बातचीत हो रही है। वो दो लोग कौन हैं? तो ऑप्शन है पोएट एंड क्लाउड्स, हमारे पोएट और क्लाउड्स बादलों के बीच में बात हो रही है, no. Poet and rain, yes, poet और रेन के बीच की ये जो कॉन्वर्जेशन है, जो ये बातचीत है, उन्होंने ब्यूटीफुली इस पोम के थ्रू एक्सप्लेन करी। तो yes, poet and rain. Rain and river, no. Seeds and rain, no, not at all. बिल्कुल क्लियरली मेंशन्ड है पोम में कि पोएट और रेन के बीच में ये कॉन्वर्जेशन है। That means option number B is the right option to this question.
Next, what imagery was used in the poem? Poem में इमेजरी नाम का एक पोएटिक डिवाइस भी यूज हुआ है, तो इन ऑप्शंस में से इमेजरी कहाँ यूज हुई है हमें वो बताना है। अब सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इमेजरी होता क्या है। इमेजरी होता है यानी कि जब किसी लाइंस को या किसी वर्ड्स को आप पढ़ रहे हो या रीड कर रहे हो तो आप उन्हें अपने दिमाग में इमेजिन करने लगते हो, वो सारी चीज़ आपके दिमाग में विजुअलाइज होने लगती है कि अच्छा ऐसे हो रहा होगा, तो उस लाइंस को, उन वर्ड्स को पढ़ के आप इमेजिन कर सकते हो, उन्हें हम इमेजरी कहते हैं। सो ऑप्शंस हैं बॉटमलेस सी, बॉटमलेस सी नहीं इमेजिन कर सकते, ये एक हाइपर बोल नाम का बोले यहाँ पे पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है, यानी एग्जैजरेटेड स्टेटमेंट्स, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। सॉफ्ट फॉलिंग शावर, जब रेनफॉल या शावर्स के फॉर्म पे सॉफ्टली गिरती हैं तो वो हम चीज़ फील कर सकते हैं हमारे हाथ पे, हमारे फेस पे कि सॉफ्ट फॉलिंग शावर हमारे फेस पे गिर रहा है, कितना अच्छा लग रहा है, कितना ठंडा ठंडा लग रहा है जब बारिश आ रही है। तो ये एक इमेजरी यहाँ पे यूज हुई है पोम में। So option number B is the right option. और आगे ऑप्शंस देखते हैं। वॉइस ऑफ द रेन, यहाँ पे एक नॉन लिविंग थिंग रेन के साथ अटैच कर दी एक ह्यूमन बींग्स की क्वालिटी विच इज वॉइस, तो यहाँ पे तो आपका पर्सोनिफिकेशन यूज हुआ है। ओके, और लास्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव, तो ऑल ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number B, soft falling shower. यहाँ पे इमेजरी नाम का पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है। Next, what does the word descend mean? Poem में एक वर्ड यूज हुआ है डिसेंड, इसका मतलब क्या होता है? तो डिसेंड यानी नीचे की तरफ कुछ आना, तो पोम में डिसेंड कौन हो रहा है? रेनफॉल, यानी बारिश नीचे की तरफ धरती पर आ रही है और गिर रही है in the form of rainfall. तो डिसेंड का मतलब क्या होता है? टू मूव अपवर्ड्स, ऊपर की तरफ जाना, नो। समथिंग हिडन, कोई चीज छुपी हुई है उसको हम कहते हैं डिसेंड होना, नो। टू कम डाउनवर्ड्स, जब नीचे की तरफ कोई चीज आती है, तो जैसे बारिश ऐसे नीचे की तरफ आती है तो उसको हम बोल रहे हैं कि रेनफॉल डिसेंड हो रही है, तो yes, to come downwards is the right option. None of the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number C. Next, what is the birth place of rain? Rain की बर्थ प्लेस क्या है? रेन पैदा कहाँ से होती है? रेन यानी आप बोलोगे कि बारिश तो ऊपर से आती है स्काई से, तो उसकी बर्थ प्लेस ऊपर क्लाउड्स हैं या स्काई है? नहीं, जो रेन का पानी होता है वो धरती से ही इवेपोरेट होके जाता है, सी से, लैंड से, प-, पत्तियों के ऊपर, लीव्स के ऊपर जो वाटर ड्रॉपलेट्स रहते हैं in the form of transpiration, ये सब धरती से ही पानी इवेपोरेट होके ऊपर जाता है और प्रोसेस होके फिर वापस नीचे आता है in the form of rainfall. तो धरती, तो रेनफॉल की जो बर्थ प्लेस है, जहाँ से रेन चालू होती है, जहाँ से इसका प्रोसेस चालू होता है, वो अर्थ है। अर्थ से ही पानी इवेपोरेट होके ऊपर जाता है और फिर रेनफॉल नीचे आती है, और ये पूरा प्रोसेस कंटिन्यूसली होता रहता है डे एंड नाइट, कभी रुकता नहीं है। सो जो बर्थ प्लेस है रेन की वो हमारी अर्थ ही है। सो ऑप्शंस है वाटर, नो। क्लाउड्स ऊपर से आता है क्या? नहीं, आता तो ऊपर से, लेकिन नीचे से ही इवेपोरेट होके ऊपर जाता है पानी अर्थ से।
इंडिया, इंडिया से नो भाई, या तो फिर कोई भी कंट्री का नाम हो सकता है, तो यहाँ पे इंडिया नहीं होगा। या ऑप्शन नंबर डी अर्थ, तो यस अर्थ से ही पानी इवेपोरेट होकर ऊपर जाता है एंड देन रेनफॉल के फॉर्म में नीचे आता है। तो बर्थ प्लेस जो रेन की है वो है ऑप्शन नंबर डी अर्थ, यानी कि हमारी धरती। Next, what does who art thou mean? मैंने अभी अभी आपको बताया था कि कुछ आर्केइक वर्ड्स यानी ओल्ड फैशन वर्ड्स पोएट ने यूज किए इफेक्ट लाने के लिए पोम में। तो हु आर्ट दाउ भी एक तरीके का पुराने ज़माने का इंग्लिश वर्ड है जिसको आज के ज़माने में हम कुछ और बोलते हैं। तो आज के ज़माने में इसको क्या बोला जाता है? तो who art thou means who are you, yes who are you होता है। Where do you live, no. Who are your parents, no. None of the above, none of the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. ये एक आर्केइक वर्ड है और आज के ज़माने में हु आर्ट दाउ को बोलते हैं हु आर यू. ये लाइंस पोएट ने पोम रेनफॉल से पूछी थी कि हु आर्ट दाउ यानी तुम कौन हो, तो इसका जवाब दिया था रेनफॉल ने I am the poem of the earth. Okay, next, what does the rain reply to the poet's question who are you? वही चीज जो अभी अभी मैंने आपको बताई कि जब पोएट ने क्वेश्चन पूछा था रेनफॉल से कि हु आर यू, तुम कौन हो, तो इसका जवाब दिया था रेनफॉल ने, आंसर किया था। और क्या आंसर था? उसने बोला था I am the poem of the earth, मैं इस पूरी अर्थ की पोम हूँ यानी कविता हूँ। ओके, तो उसने जवाब दिया था शी लव्स टू ट्रैवल, उसको ट्रैवल करना, घूमना फिरना बहुत पसंद है। नहीं भैया, ऐसा कोई जवाब नहीं दिया था। She is the poem of the earth, yes, that means rainfall is the poem of the earth, yes. She didn't reply anything, कुछ रिप्लाई नहीं किया पोएट के इस क्वेश्चन का, नहीं ऐसा कुछ नहीं था, बिल्कुल रिप्लाई किया था उसने। Not mention in the poem, poem में मेंशन ही नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल क्लियरली मेंशन है आपकी पोम में कि पोएट के क्वेश्चन पूछने पर कि हु आर यू, रेनफॉल ने जवाब दिया था और कहा था I am the poem of the earth. So option number B is the right option to this question. Next, I give life to my own origin, what does origin referred in this line? Poem का ये जवाब था कि I give life to my own origin, मैं जब बारिश बन के नीचे आती हूँ धरती पर तो मैं अपने ही ओरिजिन को लाइफ दे देती हूँ, जैसे जान दे देती हूँ। तो इस लाइन में ओरिजिन का क्या मतलब है? मैंने आपको बताया था कि धरती की जो रेनफॉल की जो बर्थ प्लेस या ओरिजिन जहाँ से रेनफॉल का प्रोसेस चालू होता है वो अर्थ ही होती है। तो ओरिजिन का मतलब होता है यहाँ पे अर्थ, जहाँ से रेनफॉल चालू हो रही है, क्योंकि धरती से ही पानी एवेपोरेट ऊपर होके जाता है एंड देन रेनफॉल के फॉर्म में नीचे आता है। तो उसने बोला I give life to my own origin, यानी जब मैं बारिश के फॉर्म में नीचे अपने ओरिजिन पे धरती पर आती हूँ तो मैं धरती को जैसे जान दे देती हूँ, रूखी सूखी धरती को जान दे देती हूँ, ब्यूटिफाई कर देती हूँ, उसको प्योरीफाई कर देती हूँ। तो इन लाइन्स में ओरिजिन का मतलब होता है अर्थ। तो ऑप्शन है A earth, B sky, C sea या डी क्लाउड्स। या तो आंसर रहेगा आपका option number A earth. Okay, Next, from where does the song originate? गाना जब कोई सिंगर गाना गाता है तो वो ओरिजिनेट कहाँ से होता है, यानी कि स्टार्ट कहाँ से होता है। तो जब एक सिंगर गाना गाना चालू करता है तो सबसे पहले गाना आता है उसके दिल में, उसके दिल में गाना आता है तब जाके तो वो मुंह से गाता है। तो जब सिंगर के दिल में गाना सबसे पहले आता है वही उस, वहीं से वो गाना ओरिजिनेट हो जाता है, यानी वहीं से उस गाने की शुरुआत हो चुकी होती है। फिर धीरे धीरे बाद में इंसान पूरे गाने को फॉर्म करता है, सही से उसको असेंबल करके और फिर गाता है अच्छे लिरिक्स देके। ओके, तो गाना कहाँ से चालू होता है? सॉन्ग फ्रॉम माउंटेन्स, पहाड़ों से? No. From ocean? No. From the heart of the singer, यानी कि गायक के दिल से गा-, दिल में जब गाना आता है तो समझो गाना वहीं से ओरिजिनेट हो गया, यानी कि शुरुआत हो गई गाने की। तो यस। फ्रॉम द अर्थ? नहीं, अर्थ तो ओरिजिनेटर हुई रेनफॉल की, लेकिन सॉन्ग जहां से ओरिजिनेट होता है वो है heart of the singer. So option number C is the right option to this question. So children, here we come to the end of this session. I hope आपको सारे MCQs अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहां अगर ना मिले तो गूगल पे जाइए, हमारी वेबसाइट का नाम डालिए which is magnet brains dot com. जैसे ही आप वेबसाइट का नाम डालेंगे इस तरीके से एक पेज आपके सामने आ जाएगा जहाँ पे इंग्लिश के ऑप्शन ये दोनों हैं, यहाँ पे Hornbill का ऑप्शन है, यहाँ पे स्नैपशॉट का ऑप्शन है। आपको Hornbill की वीडियोस देखनी तो इस ऑप्शन पे क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने लिस्ट ऑफ वीडियोस आ जाएंगे जो हमने आपके लिए प्रिपेयर करके रखी हैं। आप किसी ऑप्शन पे क्लिक करिए और जैसे ही क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो आई होप बच्चों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब पे इजीली वीडियोस नहीं मिल रहे तो इजीली वेबसाइट से कैसे आप एक्सेस कर सकते हैं। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक लिए bye bye and take care.